इस वीडियो में भी टिक्स के बार में जानेंगे टिक्स नमबर 10 में है ठीक है यहां पर मालेजे अगर A की कारे चमता A की कारे चमता B की आधी है एक की कारे चमता B की आधी है तो इसका मतलब क्या है कि A की कारे को किसी कारे को N दिन में पूरा करता है ठीक है क्योंकि A की चमता B की आधी है ठीक है तो अगर A अगर N दिन में कर रहा है तो B उस कारे को करने के दिन दिन लेगा उसी कारे करन में N by 2 दिन लेगा ठीक है क्योंकि जिसकी चमता यानि कम चमता है कम चमता तो ज्यादा समय ठीक है अगर चमता कम है तो समय उसकार को करने में लागा समय क्या होगा ज्यादा होगा अगर ज्यादा चंता है ज्यादा चंता तो कम समय ठीक है दोस्तों तो यहां पर अगर चंता आपका कम है तो जाइस दिबात है उस काम को अपकरने में कर पाईएगा धिरे धिरे तो समय क्या लगेगा ज्यादा लगेगा ठीक है 3-11 3-11 में क्या है M1 D1 H1 by W1 एकल तो M2 D2 H2 by W2 ठीक है इस कोच्छे में क्या है कि M1 व्यक्ति यह M1 आदमी ठीक है D1 दिन तक काम करकर परतिक दिन हुआ H1 घंटा काम करके ठीक है W1 कारे को कर सकता है ठीक है उसी छमता से जिस छमता से इस व्यक्ति इन सब व्यक्तियों में था उसी छमता से अगर M2 नंबर व्यक्ति काम करें D2 दिन तक और H2 घंटा परति दिन ठीक है और वह काम को W2 दिन में W2 कारे कर सकता है ठीक है इनके बीच में यह रिलेशन हो सकते हैं ठीक है दोस्तों ट्रिक नंबर 12 ट्रिक नंबर 12 में क्या है कि X1 आदमी जो है ठीक है या Y1 औरते जो है किसी कारे को करने में D दिन लगाती है ठीक है D दिन तो बताई है कि उसी कारे को अगर X2 आदमी और Y2 औरते मिल कर करें तो कितने दिन में करेगी ठीक है तो इसका एक फर्मला है D ठीक है X1 Y1 X2 Y1 प्लस X1 Y2 ठीक है यहां पर क्या है कि अगर X1 आदमी ठीक है या Y1 औरते ठीक है किसी काम को करने में D दिन लगाती है ठीक है तो बताई कि X2 आदमी और Y2 आदमी ठीक है दोनों अगर एक साथ मिल कर उसी कारे को करना चाहें तो कितने दिन में करेंगा इसको डाइट क्या करें हम दो इस टर्म को गुना करेंगे ठीक है सबसे पहले जो यह दुनों है इसको गुना कर देंगे ठीक है फियांद क्रोस कर देंगे X2 Y1 और X Y2 ठीक है दोस्तों तो में यह प्राप्त को जाए रहा है